हरिओम। दुखार्तानाम शोकार्तानाम श्रमार्तानाम तपस्विनाम विश्राम जनकम लोके योगम एतद भविष्यति। दुख से पीड़ित लोग हों, शोक से पीड़ित हों, श्रम से पीड़ित हों या फिर तपस्वी हों, सब के लिए इस लोक में योग एक सबसे बड़ा राहत का साधन सिद्ध होगा, ऐसा हमारे ऋषियों ने उद्घोष किया और उसको हम देख भी रहे हैं। कोई समस्या ऐसी नहीं है, चाहे वो स्वास्थ्य संबंधी है, चाहे वो सामाजिक है, राष्ट्रीय है या अंतर्राष्ट्रीय है, कोई समस्या ऐसी नहीं जिसका समाधान योग के पास में न हो। लेकिन आघात एक ऐसी चीज है जो अच्छों अच्छों को हिला देती है। इसीलिए भगवान कृष्ण ये कहते हैं कि हे अर्जुन, योगी भव, तस्मात् योगी भवार्जुन है। तू सुबह शाम का योगी मत बन, बल्कि be round the clock a yogi. यानी हमारा कोई भी कार्य क्यों ना हो, चाहे वो आनंद के पल हैं, चाहे वो शोक के पल हैं, चाहे वो श्रम के पल हैं, चाहे वो तप के पल हैं, कोई पल ऐसा नहीं होना चाहिए जिस समय हम अपने योगी होने के स्वरूप को भुला दें। क्योंकि जरा सी चूक बहुत सफल लोगों को भी फेल कर देती है, असफल कर देती है। आघात ऐसे अवसर होते हैं, चाहे वो दुख के हैं और चाहे वो प्रसन्नता के हैं। प्रसन्नता के हों तो आप संभल नहीं पाते, किसी की लॉटरी निकल जाए तो हार्ट सिंक कर जाता है, किसी को और ज़्यादा खुशी मिल जाए तो ये तक कहते हैं कि वो खुशी मिली है मुझको, मैं खुशी से मर ना जाऊं। और दुख की तो बात ही छोड़ें। रघुवंश में कहा गया कि शरीरे अरिप्रहरति हृदये स्वजनस्तथा। कालिदास जी ने कहा यह कि दुश्मन तो हमारे शरीर पर वार करता है, लेकिन जो अपने होते हैं वो हमारे हृदय पर वार करते हैं। और हृदयाघात आज की बड़ी चुनौती भरी समस्या है। शादी ब्याह में अति उत्साहित हैं तो हादसा हो जाएगा। पता चला कि नाटक कर रहे थे, नाटक करते करते जीवन का नाटक ही समाप्त हो गया, पता ही नहीं चला। रात को सोए ठीक ठाक थे, रात्रि में चौथे पहर में अचानक कार्डिक अरेस्ट हुआ और प्राण लीला समाप्त हो गई। कोई तत्काल साधन भी उपलब्ध नहीं होता। इसलिए योग को कहा गया है कि बेस्ट प्रिवेंटिव मेडिसिन, यानी आपातकाल में तो मदद करेगा ही करेगा, लेकिन कई बार उस समय आपके पास उस समय विवेक नहीं काम करता, यानी हम अपना सारा सुध-बुध खो देते हैं। ऐसी परिस्थितियाँ भी आती हैं कि व्यक्ति, समझदार व्यक्ति भी विवेक शून्य हो जाता है, ज्ञानी व्यक्ति भी विवेक शून्य हो जाता है। हमने तो ऐसे ऐसे डॉक्टर्स के भी हादसे देखे हैं कि उन्होंने न जाने कितनों की प्राण रक्षा की, लेकिन अपने साथ जो हादसा हुआ उसको वो नहीं रोक पाए। ठीक है, जातस्य ही ध्रुवम मृत्यु ध्रुवो जन्म मृतस्य च। निश्चित है कि मरण होना है, हर किसी का होना है, लेकिन हम मृत्यु को आमंत्रित नहीं करते हैं। ये जो प्रिवेंटिव मेडिसिन वाला रूप है, इसमें हमने बहुत सारे उपाय, भारत योग की जो क्रियाएं हैं, भारत योग की जो गतियां हैं, मोक्षायतन योग संस्थान की, उनके माध्यम से आप तक पहुंचाई हैं। और बहुत सी गतियां तो इतनी पॉपुलर हो गई हैं कि आज विश्व में अनेक लोग भारत योग गतियों को प्रचारित करने के लिए अपने अपने वीडियोस बना करके, अपने संदेश दे करके उसको जन जन तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। क्योंकि ये ऋषियों की देन है, भारत की देन है, भारतवर्ष की देन है, तो उससे अधिकतम लोगों को लाभान्वित होना ही चाहिए, क्योंकि वो तो वसुधैव कुटुंबकम को मानते हैं। इस सत्य को जानते हुए हम लोग निरंतर शोध में लगे रहते हैं। कोशिश होती है कि जो ऋषियों का ज्ञान है वो सही रूप में, मौलिक रूप में, हितकर रूप में जन जन तक पहुंचे। भारत योग गतियों में एक गति बहुत प्रसिद्ध है जिसको हम विरेचन गति कहते हैं। और विरेचन गति, क्योंकि योग तो जानता है, आयुर्वेद जानता है, चिकित्सा विज्ञान जानता है कि सर्वरोगा मलाश्रया, सारे रोग मल में आश्रय पाते हैं। तो बजाय रोगों से लड़ने के हम मल से क्यों ना लड़ें। अपने शरीर को निर्मल करें, विचार को निर्मल करें, सिस्टम्स को निर्मल करें, तो सब अच्छा अच्छा हो जाएगा। अभी मुझे बहुत अच्छा लगा कि भगवान राम का प्राण प्रतिष्ठा उत्सव होने जा रहा है 22 जनवरी को, और अयोध्या में ये कार्य हो उससे पहले पूरे देश को स्वच्छ करने का अभियान हमारे प्रधानमंत्री जी ने शुरू किया, प्रदेश में मुख्यमंत्री जी ने शुरू किया और वो तो एक शुरुआत होती है, हम सबने किया और हम कर रहे हैं कि 22 जनवरी आते आते हम सब लोग भारत को पूरी तरह से स्वच्छ बना लें, जिससे कि राम यहाँ आकर के जिस समय उन देखें तो उनको लगे कि हाँ, ये मेरा वही देश है, मेरा वही भारत है। तो फिर हम पीछे कैसे रह जाएं? तो निर्मल करने में विरेचन गतियों में विरेचन गति का सबसे अधिक महत्व है। और ये जहाँ हमारे हृदय को बल देता है, फेफड़ों को निर्मल करता है, नाभि को जागृत करता है, कंधों को पुष्ट और स्वस्थ करता है, यहाँ तक कि मन को एकाग्र करने के लिए मनोवाह नाड़ियों को जागृत करता है और सबसे बड़ी बात कि हमें ध्यान के लिए तैयार कर देता है। इतने सारे फायदे इसके हैं। विभिन्न रूप विरेचन क्रिया के आपने सीखे, देखे, अभ्यास में ला रहे हैं, लेकिन जैसे रोग नए नए रूप लेते रहते हैं तो उनसे दो हाथ करने के लिए हमें भी नई नई चीज़ों चीज़ों को सामने विकसित करना पड़ता है, क्योंकि आवश्यकता आविष्कार की जननी है। पिछले दिनों एक घटना देखने को आई कि किसी सज्जन को एक समारोह में ही बैठे हुए Heart Attack आया, एकदम खलबली मच गई और सब लोगों ने मिल करके उसके ऊपर अपने अपने उपाय करने की कोशिश की। समय बहुत कम होता है, लेकिन सही उपाय ये था कि वहाँ एक चिकित्सक थे और उन चिकित्सक महोदय ने तत्काल उनके चेस्ट को बीट दी, अच्छे से दबाया, मुक्के मार मार करके दबाया, उसके साथ साथ उन्होंने उसके बाजू पर बीट दी और फिर सबको ये बताया वहाँ पर कि इनकी प्राण रक्षा इसलिए हो पाई कि हमने इस बीट के माध्यम से, जो कि बाजू पे दी गई, बाएं बाजू पर और सीने पर दी गई, उसके द्वारा इसकी तत्कालिक प्राण रक्षा हो गई। अब इनका ऑब्जर्वेशन किया जाएगा कि क्या कारण है, कितनी ब्लॉकेज है, ब्लॉकेज है भी या नहीं, या क्षणिक आघात मात्र है, बहुत से कारण हो सकते हैं, लेकिन उस समय इमरजेंसी हेल्प उनकी की गई। योग में जो क्रियाएं हम करते हैं, विशेष रूप से विरेचन गति, तो वो इसलिए करते हैं कि ऐसी स्थिति ना आने पाए। जो रक्त का प्रवाह है और हृदय के द्वारा रक्त के शोधन करने का कार्य हो रहा है फेफड़े के संसर्ग में आकर के, यानी फेफड़ा और हृदय मिलकर के रक्त शोधन का कार्य करते हैं और फिर उसको सारे शरीर में सुचारू रूप से प्रवाहित करते हैं। और उस प्रवाह में कहीं बाधा ना आ जाए, कहीं क्लॉट ना आ जाए, कहीं नाड़ी सकरा ना जाए, उस बात को देखते हुए हमें प्राणायाम का हम सहारा लेते हैं। हम विशेष जो सूक्ष्म व्यायाम है, अंतःपुष्टि क्रिया जिनको हम कहते हैं, उनका सहारा लेते हैं। लेकिन हर व्यक्ति को जिस जो इतनी गूढ़ क्रियाओं को नहीं भी सीख पाया, तो वो व्यक्ति भी परिस्थिति से उबर जाए तत्काल, और यह कहिए कि उसके सामने ऐसी विषम परिस्थिति न आए। इसलिए प्रिवेंटिव मेडिसिन के रूप में जो विरेचन गति की का ये स्टेप है, जैसे मैंने कहा कि बीमारियां नए नए रूप लेकर के आती हैं, है कोविड आया था और अब उसके दूसरे वेरिएंट सामने आ रहे हैं। उसी तरह से हम भी जो योग की गतियां हैं उनमें जो लेटेस्ट वेरिएंट हैं, लेटेस्ट रूपांतरण हैं, वो भी आपके सामने ला रहे हैं, जिससे कि आप अपने आप को पूरी तरह से इक्विप्ड रखें कि समस्या कोई भी हो, समाधान आपके पास है। इसलिए इस क्रिया को, जो विरेचन की क्रिया है, उसमें आप द्विहस्त विरेचन करते हैं, यानी दोनों हाथों से विरेचन क्रिया करते हैं, सीधे हाथ ऐसे रख करके कंधों के लेवल पर बाज कोहनी को उठा करके और फिर इसको वापस रिब्स के ऊपर एक मॉडरेट बीट दे करके आप करते हैं। दूसरा आप विरेचन करते हैं कि आप एक स्वर से विरेचन करते हैं, फिर उसके बाद दूसरे स्वर से विरेचन करते हैं कि 20, 25, 30 बार अपनी क्षमता के अनुसार बाईं तरफ से विरेचन करना, दाईं तरफ से विरेचन करना, इस तरह से करते हैं। इसके अलावा फिर एक और विरेचन आप करते हैं जिसमें आप एक बार बाईं ओर से, एक बार दाहिनी ओर से, एक बार दाहिनी ओर से, फिर बाईं ओर से, यानी श्वास छोड़ने का कार्य करते हैं। इसके साथ साथ अपने आप को स्टेमिना बढ़ाने के लिए, ऊर्जा संपन्न रखने के लिए, और जो हमारे अधो मार्ग हैं, अधो अंग हैं, अधि नीचे वाले अंग है ना, अब आपके पैर से लेकर के और कूल्हे तक के, इनको भी मजबूत रखने के लिए हॉपिंग के साथ विरेचन करते हैं। लेकिन हृदय को सुरक्षित रखने के लिए जो विरेचन का ये नया रूप है, ये मैं आज आपके सामने रख रहा हूँ। और इसलिए रख रहा हूँ कि आप जब विरेचन करते ही हैं तो इसको भी अपने अभ्यास का हिस्सा बनाइए, इसका आप पूरा लाभ लीजिए। इसमें जो विशेष चीज़ है वो ये है कि जो द्विहस्त विरेचन है उसका ये दूसरा रूप है जो आज की परिस्थिति में सब साधकों को करना चाहिए। हाथ को राइट एंगल पर हमने मोड़ा, अभी तक हम केवल बाजू को रिब्स से छूने का काम कर रहे थे या कहिए रिब्स पर बीट देने का काम कर रहे थे, इस तरह से, है ना, ये करते हैं। लेकिन इस लेटेस्ट जो आपकी पद्धति विरेचन गति की है, उसमें आपको कोहनी तक को रिब से टच करना है, यानी इस प्रकार से हाथ को नीचे लाएंगे कि कोहनी का जो हिस्सा है, यानी कोहनी है, वो आपके रिब्स के निचले हिस्से से टच करे। तो इससे क्या होगा कि पूरे रिब पर तो दबाव आएगा ही, वहाँ मानो वहाँ नाड़ियों के ऊपर भी दबाव आएगा, फेफड़ों पर भी पूरा व्यायाम होगा। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ ये होगी कि जो बाजू की हमारे नर्वस सेंटर्स हैं, नर्व्स के केंद्र हैं, रक्त प्रवाहिकाओं को नियंत्रित करने वाले सेंटर्स हैं, जिनको हम नाड़ी कह देते हैं। जिस प्रकार से बाजू में यहाँ नाड़ी है, इसी प्रकार से अलग अलग जगह बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ मानव शरीर में हैं। तो उस हिसाब से जो एल्बोज का इंटरनल पार्ट है, यानी कोहनी के एकदम ऊपर का अंदर का जो भाग है, वहाँ से भी रक्त की आपूर्ति, रक्त का प्रवाह जो है वो नियंत्रित होता है। जब यहाँ से हम नब्ज को अगर बंद कर दें तो हार्ट के बंद होने तक की खतरे एकदम से बढ़ जाते हैं। तो उसको अगर जैसे आप थैला झाड़ देते हैं और थैले की को झाड़ करके फिर उसे ठीक से उसमें फिर दोबारा कोई नई चीज़ ला सकते हैं, ऐसे ही इन नसों नाड़ियों को हमें स्वस्थ रखने के लिए इनको झाड़ करके साफ करना बहुत ज़रूरी है, ताकि वहाँ पर ये जो बार बार के दबाव हैं वो रक्त के प्रवाह को अविराम बनाए रखें और किसी तरह का क्लॉट, किसी तरह का डिपॉजिट वहाँ पर ना होने पाए, जिससे कि जो कनेक्टिंग नर्व्स हैं वो कहीं भी रुकने की स्थिति में ना आए। ये हमें ध्यान रखना। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, ये आप देखें। इनहेल करना है, एक्सहेल करना है, लेकिन इस बार का जो एक्सहेलेशन है मेरा, उसमें मेरी कोहनी जो है वो नीचे रिब्स को टच किए हैं ऐसे। इसके साथ साथ क्योंकि जो एक नर्व का बिंदु है, मतलब वो केवल एक तरफ से ही प्रभावित नहीं होता। हम जब नब्ज देखते हैं हाथ की, तो हम नाड़ी को देखते हैं, नाड़ी परीक्षा करते हैं, ऐसे ही नाभि परीक्षा करते हैं, तो उसका जो एक्सटर्नल पार्ट है वो तो आप छू पाते हैं, लेकिन उसका साइड में भी हिस्सा है, उसका दूसरी साइड में भी हिस्सा है, उसका पीछे की साइड में भी हिस्सा है, उनको आप छू नहीं पाते। परीक्षा के लिए उसको देख लेते हैं। जो हिस्सा भी आ, ऐसा होगा कि जहाँ पर कुछ डिपॉजिट हो सके तो वहीं से हमें नुकसान शुरू हो सकता है। इसलिए जब विरेचन करते हैं तो बाजू के जो हमारी रक्त प्रवाहिनी हैं, तो हमारी धमनी हैं, तो उनको हर एंगल से हमें दबाव देना चाहिए, जिससे कि किसी भी हिस्से में कोई रुकावट ना होने पाए। तो इसके लिए हम विरेचन को कैसे करेंगे पूरा, ये तो मैंने टाइप बताया कि हमें जो बाजू का कोहनी का अंदरूनी हिस्सा है वहाँ तक बाजू को ना हमें रिब्स के साथ में प्रेशर देना है, लेकिन निरंतर करते हुए इसे हमें हर एंगल पर प्रेशर देना है। उसका तरीका एक बार देखें।
मुझे इतने में काफ़ी गर्मी भी आ गई है, ऊष्मा शरीर की बढ़ी है, ऊर्जा शरीर में बढ़ी है, संचार बढ़ा है और मैं जो कुछ क्षण पहले था उससे इस समय कुछ और बेहतर स्थिति में हूँ। जब इतनी देर में ही प्रभाव हो सकता है तो फिर आप जब प्रतिदिन इसका अभ्यास करेंगे तो आपके भीतर अवरोध कैसे रह जाएगा। आपके लिए केवल ये एक देखने का कार्यक्रम नहीं है, बल्कि ये भारत योग का एक टीचिंग प्रोसेस है कि जन जन तक योग का सही स्वरूप जाए, जिससे कि उन्हें उसे अपनाने का भी मौका मिले और लाभान्वित होने का भी मौका मिले। हृदय को स्वस्थ रखिए, दिल को साफ रखिए, स्वस्थ रहिए, आनंदित रहिए। हरिओम।